दोस्तों यहां से सब्सक्राइब कीजिए Government Jobs Gyan चैनल को और साथ में बेल आइकन भी दबा ले हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel government jobs Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर से हम बात करने वाले हैं इस सप्ताह की छह बड़ी भर्तियों के बारे में। इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह से छह जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक की बड़ी भर्तियों के बारे में हम बात करने वाले हैं। इन फॉर्म्स को जल्दी से भर दीजिए। ऑल इंडिया मेल या फीमेल बोथ कैंडिडेट इन भर्तियों पर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे सप्ताह की महत्वपूर्ण जॉब हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या इन छह जॉब की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या अप्लाई करने की डेट है, कैसे सिलेक्शन होगा, क्या सैलरी मिलेगी, कैसे नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो और कैसे सिंपली आप इन भर्तियों पर आवेदन कर सकते हो। पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त वह शुरू करते हैं आज की छह बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। ये पूरे सप्ताह की छह बड़ी भर्तियां हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो जो फर्स्ट नंबर की जॉब है वो रेलवे में निकली है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने एक बार फिर से नया नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके तहत वे जूनियर इंजीनियर और भी बहुत सारे पद हैं, इनके लिए खाली पदों को भरने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गवाए शुरू करते हैं पूरी जानकारी। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने यहाँ पर पोस्ट आप देख सकते हो जारी की है, junior engineer J E, junior engineer information technology, depot material superintendent यानी कि डी एम एस और केमिकल और मेट्रोलॉजिकल असिस्टेंट यानी कि सी एम ए। टोटल चौदह हज़ार तैंतीस वैकेंसी जिसमें निकली है। बात अगर क्वालिफिकेशन की की जाए तो diploma degree, P G D C A, B S C, B C A, B Tech इन पर आवेदन कर सकते हैं। आयु की बात की जाए तो अठारह से तैंतीस वर्ष है। आयु की गणना एक एक दो हज़ार उन्नीस से की जाएगी। साथ ही साथ आप यहाँ पर सैलरी भी देख सकते हो, पैंतीस हज़ार चार सौ पर मंथ के लिए इसमें सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। एप्लीकेशन फीस की बात की जाए तो दो सौ पचास और पाँच सौ रुपये अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पर रखी गई है। बात अगर सिलेक्शन की की जाए, computer based test, medical examination और भी इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर है वो आप पूरा नोटिफिकेशन से ही रीड कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट की बात की जाए तो Indian railways dot G O V dot in portal को ओपन करने के बाद आपको सभी जोन के वहां पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी जोन पर आप वहीं से अप्लाई कर सकते हो और नोटिफिकेशन भी वहीं से डाउनलोड कर सकते हो। ऑनलाइन तरीके से आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया की भर्ती है, किसी भी राज्य से, इंडिया के किसी भी राज्य से आप इस पर अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। बात अगर डेट की की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो जनवरी दो हजार उन्नीस। दोस्तों दो जनवरी दो हजार उन्नीस से आप इस पर अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। सुनहरा अवसर है, आप जल्दी से अप्लाई कर दीजिए। इकतीस जनवरी तक आप इस पर अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। साथ ही साथ जो सेकंड नंबर की जॉब है वो भी आप देख सकते हो, रेलवे में ही वो भी जॉब निकली है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के माध्यम से यहाँ पर आर पी एफ में भर्ती निकली है। यहाँ पर आप देख सकते हो मेल और फीमेल Constable भर्ती इसमें निकली है। टोटल सात सौ अठानवे पद खाली है। बात अगर सैलरी की की जाए तो इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ पर मंथ के लिए यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। दसवीं क्लास पास कैंडिडेट इस पर अप्लाई कर सकते हैं। आयु की बात की जाए तो अठारह से पच्चीस वर्ष है। ऑल इंडिया की भर्ती है, कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। जनरल या ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क है। एस सी एस टी के लिए दो सौ पचास रुपये है। सिलेक्शन की बात की जाए तो Online exam, physical standard test, trade test, document verification होगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप अप्लाई मोड देख सकते हो, ऑनलाइन तरीके से आप इस भर्ती पर अप्लाई कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट है Indian railways dot G O V dot in. इसी तरह आप इसी पोर्टल से भी अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। एक जनवरी से दोस्तों, एक जनवरी से अप्लाई ऑनलाइन स्टार्ट है। आप एक जनवरी से इस पर आवेदन कर सकते हो। नए साल के फर्स्ट डे से ही आप इस पर आवेदन कर सकते हो। लास्ट डेट की बात की जाए तो तीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस है और फीस जमा करने की ऑनलाइन तरीके से लास्ट डेट एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस है और चालान के माध्यम से फीस जमा करने की लास्ट डेट दो फरवरी दो हज़ार उन्नीस है। दोस्तों इसका कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट होगा वो होगा फरवरी और मार्च दो हज़ार उन्नीस में। टेंटेटिव डेट घोषित यहाँ पर हो गई है। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर की जॉब निकली है वो निकली है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स में। सी आर पी एफ में बड़ी भर्ती निकली है Constable और Head Constable पोस्ट के लिए। यहाँ पर आप पूरी डिटेल चेक कर सकते हो। तीन सौ उनसठ वैकेंसी यहाँ पर Constable और Head Constable के लिए निकली है। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की पूरी जानकारी आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। दसवीं और बारहवीं क्लास पास कैंडिडेट इस भर्ती पर अप्लाई कर सकते हैं। बात अगर आयु की की जाए तो कम से कम अठारह वर्ष है और अधिकतम आयु तेईस वर्ष है। उसके बाद यहाँ पर आप सैलरी देख सकते हो। Head Constable जनरल ड्यूटी यानी कि जी डी के लिए लेवल फोर के अंतर्गत पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ और Constable जनरल ड्यूटी जी डी के लिए लेवल थ्री के अंतर्गत इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ यहाँ पर सैलरी पर मंथ के लिए प्रोवाइड की जाएगी। सौ रुपये इसमें आवेदन शुल्क है। सिलेक्शन की बात की जाए तो written test, physical efficiency test और पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से होगा। C R P F dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इससे ही आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड करना होगा ऑफलाइन तरीके से और भरने के बाद आपको ऑफिशियल एड्रेस पर सेंड कर देना होगा। ऑफिशियल एड्रेस की पूरी जानकारी आपको नोटिफिकेशन में ही मिल जाएगी। ऑल इंडिया की भर्ती है, कहीं से भी आप इस पर आवेदन कर सकते हो। अप्लाई करने की लास्ट डेट की बात की जाए तो तेरह जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो फोर्थ नंबर की जॉब है वो देख सकते हो। Uttar Pradesh public service commission में भर्ती निकली है। यहाँ पर सहायक अभियोजन अधिकारी ए पी ओ के लिए भर्ती निकली है। ऑनलाइन एप्लीकेशन इसमें मंगाए गए हैं। U P P S C dot U P dot N I C dot in portal से योग्य कैंडिडेट्स के द्वारा आप यहाँ पर हिंदी में भी न्यूज पढ़ सकते हो। साथ ही साथ हम आपको पूरी जानकारी देंगे, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो भी हम आपको बताएंगे। आयोग की ए पी ओ परीक्षा के लिए आवेदन अट्ठाईस तारीख से स्टार्ट हो चुके हैं। अट्ठाईस दिसंबर से आप इस पर ऑनलाइन कर सकते हो। सत्रह पदों के लिए आयोजित की जाएगी ये परीक्षा। यहाँ पर आप ये पूरी डिटेल्स हिंदी में पढ़ सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर आप यहाँ पर वैकेंसी देख सकते हो, सत्रह है टोटल। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो लॉ डिग्री इसमें अप्लाई कर सकते हैं किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से। एज की बात की जाए तो कम से कम इक्कीस वर्ष इसमें आयु सीमा है और अधिकतम आयु चालीस वर्ष है। सैलरी भी आप यहाँ पर देख सकते हो सैंतालीस हजार छह सौ से एक लाख इक्यावन हजार सौ लेवल एट के अंतर्गत यहाँ पर पर मंथ के लिए प्रोवाइड की जाएगी। बात अगर फीस की की जाए जनरल, अनरिजर्व और ओ बी सी कैटेगरी के लिए यहाँ पर सौ रुपये आवेदन शुल्क है, प्लस पच्चीस ऑनलाइन प्रोसेसिंग फीस है, तो कुल मिलाकर एक सौ पच्चीस रुपये यहाँ पर शुल्क है। एस सी एस टी के लिए देख सकते हो चालीस है, प्लस पच्चीस यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेसिंग फीस तो पैंसठ है।
पी डब्ल्यू डी के लिए यहाँ पर देख सकते हो पच्चीस रुपये यहाँ पर आवेदन शुल्क है। पेमेंट की बात की जाए तो S B I I collect fee debit या क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग और ई चालान से जमा करा सकते हो। रिटर्न एग्जाम के माध्यम से इसमें आपका सिलेक्शन होगा। U P P S C dot U P dot N I C dot in इसी पोर्टल से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उत्तर प्रदेश जॉब लोकेशन है। बात अगर डेट्स की की जाए तो स्टार्टिंग डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह थी और लास्ट डेट इस पर ऑनलाइन आवेदन करने की अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस है। फीस जमा करने की लास्ट डेट भी आप देख सकते हो पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस है। उसके बाद दोस्तों जो फाइव नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है उत्तर प्रदेश में। Uttar Pradesh state rural livelihood mission में भर्ती निकली है। U P S R L M recruitment है। इसकी पूरी जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हो। उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन में भर्ती निकली है। यहाँ पर आप पूरी डिटेल्स देख सकते हो, कैसे कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, क्या यहाँ पर डेट्स दी गई है, पूरी जानकारी आपको यहाँ दी गई है। जैसे कि S M M U level के अंतर्गत यहाँ पर आप पोस्ट वाइज चेक कर सकते हो। साथ ही साथ टोटल इसके लिए दो वैकेंसीज निकली है और D M M U level के लिए देख सकते हो यहाँ पर पोस्ट वाइज वैकेंसीज दी गई है। आप सामने ही पोस्ट और कैटेगरी जैसे कि U R, O B C, S C, S T के लिए आप यहीं से चेक कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर टोटल वैकेंसीज दी गई है, अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ से चेक कर सकते हो। जैसे कि अकाउंट असिस्टेंट के लिए यहाँ पर ग्यारह है, तो कुल मिलाकर साठ वैकेंसीज है। उसके बाद यहाँ पर B M M U level के लिए देख सकते हो, जैसे कि ब्लॉक मिशन मैनेजर के लिए तिरपन वैकेंसीज है और भी यहाँ पर इसी तरह वैकेंसीज यहाँ पर दी गई है सभी के सामने। तो ग्रांड टोटल यहाँ पर देख सकते हो सोलह सौ पंद्रह है और B M M U level के लिए यहाँ पर पंद्रह सौ तिरपन वैकेंसीज है। अलग अलग लेवल के लिए यहाँ पर वैकेंसीज दी गई है। आप वीडियो को पॉज करके पूरी चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज और साथ ही साथ यहाँ पर टोटल देख सकते हो कैटेगरी वाइज। यहाँ पर you are category के लिए पाँच सौ अठहत्तर वैकेंसीज है और यहाँ पर उसके बाद ओ बी सी के लिए देख सकते हो पाँच सौ बासठ है और एस सी के लिए देख सकते हो चार सौ चौवन वैकेंसीज है, इक्कीस यहाँ पर एस टी के लिए, कुल मिलाकर सोलह सौ पंद्रह है। ऑनलाइन आप इस भर्ती पर अप्लाई कर सकते हो seeds dot C O dot in slash U P S R L M. इससे आप पूरी जानकारी भी रीड कर सकते हो, जैसे कि आयु सीमा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, चयन प्रक्रिया, अप्लाई कैसे कर सकते हो, पूरी जानकारी आपको इसी लिंक पर मिल जाएगी। यहाँ पर भी आप लिंक चेक कर सकते हो, हमारे पोर्टल पर यहाँ पर अपडेटेड है, इसी पोर्टल से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। डेट यहाँ पर दी गई है आठ जनवरी दो हज़ार उन्नीस से पहले पहले ही आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी इस भर्ती से रिलेटेड इस पेज पर आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों लास्ट और सिक्स नंबर की जॉब आप यहाँ पर देख सकते हो, Electronics Corporation of India Limited E C I L में भर्ती निकली है। यहाँ पर आप देख सकते हो Junior technical officer, junior consultant field operation के लिए यहाँ पर भर्ती निकली है। इसमें आप यहाँ पर पूरी डिटेल चेक कर सकते हो। Junior technical officer, junior consultant field operation grade first और यहाँ पर ग्रेड सेकंड, दो वैकेंसी है इसमें। यहाँ पर आप देख सकते हो इक्कीस सौ टोटल पद इनके लिए है। क्वालिफिकेशन देख सकते हो I T I, B B tech degree या डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। बात अगर आयु की की जाए तो मैक्सिमम आयु अट्ठाईस और तीस वर्ष है अलग अलग पोस्ट के लिए। सैलरी भी आप देख सकते हो अलग अलग पोस्ट के लिए सोलह हज़ार बयालीस और उन्नीस हज़ार एक सौ अठासी पर मंथ के लिए यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी।
एप्लीकेशन फीस की बात की जाए तो you are O B C के लिए दो सौ रुपये आवेदन शुल्क है। S C S T P W D और सर्विंग या रिटायर्ड सर्विस ऑफिसर्स के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है। शुल्क आप debit card, credit card, net banking और थ्रू ई चालान एस बी आई के माध्यम से जमा करा सकते हो। यहाँ पर मेरिट या इंटरव्यू के माध्यम से इसमें आपका सिलेक्शन होगा। E C I L dot C O dot in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया के भर्तियाँ कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। अप्लाई ऑनलाइन डेट थी इसकी छब्बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह और लास्ट डेट है अप्लाई ऑनलाइन करने की पाँच जनवरी दो हज़ार उन्नीस। उसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इन टॉप सिक्स भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी, जैसे कि यहाँ पर R R B J E recruitment, R P F recruitment, C R P F recruitment, U P P S C recruitment, U P S R L M recruitment, E C I L recruitment, सभी की जानकारी के लिए आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा और इन पेज पर पहुंचकर आप यहीं से पूरी जानकारी रीड कर सकते हो। साथ ही साथ आपको इन्हीं पेज पर नोटिफिकेशन का लिंक भी दिया गया है। इन पेज के एंड में आपको नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और साथ ही साथ अप्लाई ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन करने का लिंक भी आपको इन्हीं पेज के एंड में मिल जाएगा। वहीं से आप पूरी जानकारी रीड कर सकते हो और सिंपली अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।